जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
साथियों, बहुत ही ख़राब खबर आ रही है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से। मतलब ये बहुत ही बैड न्यूज़ है, इसका इससे ज़्यादा बैड न्यूज़ और कुछ नहीं हो सकती, क्योंकि लोक सेवा आयोग में भी भयंकर धांधली के सबूत मिल चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर ये आज की न्यूज़ है कि PCS J की मेंस परीक्षा में 50 कॉपियों को बदला गया था। यानी आप देखिए 50 कॉपियों का अर्थ ये हो गया कि 50 ऐसे कैंडिडेट सेलेक्ट हो गए होंगे कहीं ना कहीं जो धांधलेबाजी से आए हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, ये बनेंगे क्या? ये बनेंगे जज, क्योंकि ये PCS J है। तो जो जज ही धांधलेबाजी से आया होगा, आप उससे कैसे उम्मीद करोगे कि वो बेहतर ढंग से न्याय करेगा? मतलब घूस दे करके अगर कोई जज की गद्दी पर बैठ गया तो वो न्याय का कितना मजाक उड़ाएगा, इसको आप इमेजिन नहीं कर सकते। वो क्या क्या कुछ नहीं कर सकता है, वो पैसा लेकर के अपना फैसला तक बदल सकता है, ऐसी चीज़ें भी कर सकता है। और इसमें जज तो दोषी है ही, जो बना है वो तो है ही, लेकिन उससे ज़्यादा दोषी है लोक सेवा आयोग। यहाँ पर आप देखो 50 कॉपियाँ बदलेंगी तो कॉपियाँ तो लोक सेवा आयोग में ही बदलेंगी, तो इनके अधिकारियों पर इतना सख्त एक्शन होना चाहिए कि ये एक नज़ीर बन जाए कि कि भाई अभी फ्यूचर में अगर कोई ऐसा करेगा तो उसको छोड़ा नहीं जाएगा। अब आप सोचो, लोक सेवा आयोग के 5 अधिकारी दोषी मिले हैं, जिनमें से 3 को सस्पेंड कर दिया गया है, बाकी जो है 2 अभी चल रहे हैं, इनमें से कुछ रिटायर हो गए। अब यहाँ पर आप देखो <clears throat> Satish Chandra Mishra के खिलाफ जो है जो है डिपार्टमेंटल एक्शन हो गया है। इसके अलावा एक इसमें जो है सहायक समीक्षा अधिकारी थे जो अब रिटायर हो चुके हैं, उनके खिलाफ भी जो है शासन से आ, जो है इनके ऊपर कार्रवाई करने की अनुमति मांगी गई है। यानी आप देखिए कितना गजब भ्रष्टाचार है, ये आप इमेजिन करिए। और इसका देखिए बहुत ही आ, बहुत ही बड़ा जो है एक यहाँ पर प्रभाव ये रहेगा कि कि वो लोग जो इससे सेलेक्ट हो चुके हैं, जो इससे सेलेक्ट हो गए हैं, वो वो भी अब नौ, मतलब उनके हाथ से भी नौकरी जा सकती है। जैसे यहाँ पर आप देखिए ये क्या लिखा हुआ है, PCS J की मुख्य परीक्षा 2022 में 50 कॉपियां बदले जाने के बाद जो परिस्थितियां उत्पन्न हो गई हैं, उनसे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सामने नया परिणाम, संशोधित परिणाम घोषित करने की नौबत आ गई है। अब अगर ऐसा होता है तो इससे एक बहुत गंभीर समस्या खड़ी हो जाएगी। क्या समस्या खड़ी हो जाएगी? देखो यहाँ पे सवाल उठ रहे हैं कि अगर परिणाम संशोधित दोबारा जारी होता है तो जो अभ्यर्थी चयनित हो गए हैं उनके लिए नए पद कहाँ से आएंगे। यानी अभी जो लोग सेलेक्ट हो गए हैं यहाँ पर, भाई जितनी पोस्ट थी उतने लोग सेलेक्ट हो गए, लेकिन ये कह रहे हैं साहब पचास और जो है जिनकी कॉपियाँ बदली गई हैं, अगर उनका रिवाइज रिजल्ट आता है तो अगर और उनमें से मान लो पचास में से तीस भी अगर अच्छे अंक से सेलेक्ट हो गए तो फिर मान के चलिए उनको भी तो सिलेक्शन देना पड़ेगा, तो पोस्ट कहाँ से आएंगे। तो इनमें यह भी हो सकता है कि जो लोग ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं उनको भी बाहर निकाला जा सकता है, है ना। तो ये एक गंभीर समस्या है, यानी जो लोग सेलेक्ट हो चुके हैं वो भी बाहर हो चुके हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है चयनित अभ्यर्थियों में भी हड़कंप, हाथ से नौकरी फिसलने की आशंका। तो ये एक देखिए बहुत ही ख़राब बात है, ये बहुत ही ज़्यादा ख़राब बात है, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि अभी तक अभ्यर्थियों को यही पता था कि सिर्फ एक अभ्यर्थी श्रवण पांडे की कॉपी बदली है, लेकिन जब पचास अभ्यर्थियों की कॉपी बदले जाने का मामला सामने आया है तो मुख्य परीक्षा में शामिल सभी तीन हज़ार उन्नीस अभ्यर्थियों के मन में तमाम आशंकाएं उठने लगी हैं। परीक्षा में असफल रहे अभ्यर्थियों को आशंका सता रही है कि कहीं कापियां तो नहीं बदली गईं। वहीं जो अभ्यर्थी अंतिम रूप से चयनित घोषित हो चुके हैं उनके मन में भी आशंका बैठ गई है कि अगर परिणाम बदलता है और कुछ नए अभ्यर्थियों का चयन होता है तो उनका क्या होगा, हो सकता है उन्हें उनके हाथ से नौकरी चली जाए। इसकी संभावना है, बिल्कुल है भाई, क्योंकि देखिए पोस्ट जितनी है वो तो उतनी ही रहेंगी, है ना। और अगर पचास कॉपियों को बदला गया है तो उनमें भी अगर उनकी री रीचेकिंग हुई और उनके नंबर बढ़िया हुए तो उनको भी आपको नौकरी देनी होगी। तो ये एक गंभीर समस्या है। तो या तो अगर इतने बड़े पैमाने पर धांधलीबाजी हुई है तो या तो इसमें ये होगा कि ये पूरी की पूरी परीक्षा ही री एग्जाम में चली जाएगी। ऐसा भी हो सकता है कि दोबारा से प्री नहीं मेंस और इंटरव्यू के प्रोग्राम दोबारा से चलाए जाएं, खासकर दो हज़ार बाईस वालों के लिए। ऐसी मेरी जो है, ऐसा मुझे लग रहा है, ऐसा हो सकता है, ये मेरा व्यक्तिगत विचार है, जरूरी नहीं कि ऐसा हो ही हो, क्योंकि देखिए पचास लोग बहुत होते हैं, पचास लोग बहुत होते हैं, और अगर पचास लोगों की कॉपियां बदली गई हैं तो भाई ये बहुत गंभीर मामला है, क्योंकि ये कोई छोटी मोटी नौकरी नहीं है, ये कोई छोटी मोटी नौकरी नहीं है कि चलिए दे दिया हो गया कोई बात नहीं, कर्मचारी है, नहीं, ये अधिकारी हैं, वो भी जुडिशियल, ये जज बनने वाले लोग हैं। तो अगर जज ही पैसे दे करके आया होगा तो भैया वो किस तरीके का न्याय देगा, आप उम्मीद कर सकते हो। आप पैसा दे करके अपने पक्ष में भी फैसला करवा सकते हो ऐसे लोगों से जो खुद पैसा दे करके आए हैं। तो ये एक बहुत ही गंभीर बात है भाई, बहुत ही ज़्यादा। मुझे लगता है कि इस पर सरकार को और आयोग को कड़ा एक्शन लेना चाहिए, बिल्कुल भैया, क्योंकि अगर आयोग ने अपना भरोसा कायम नहीं किया तो ये मान के चलो फिर यूपी में फिर नौकरियों का कोई मतलब नहीं बचा। भाई यूपी ट्रिपल एस सी तो हम लोग जानते हैं एकदम झंड है, यूपी ट्रिपल एस सी पहले से ही झंड है। लोक सेवा आयोग से थोड़ी बहुत उम्मीदें हैं, तो अब लोक सेवा आयोग ऐसा कर रहा है तो ये तो बहुत ही, अब मैं क्या ही बोलूँ इस बारे में। तो ये एक जो है समस्या खड़ी हो चुकी है, इतने बड़े पैमाने पे जो धांधलीबाजी हुई है, इस पर ज़रूर एक्शन लेने की ज़रूरत है। सरकार को, आयोग को, दोनों को ही गंभीर इसके परिणाम होंगे, क्योंकि पचास लोग बहुत होते हैं, वो भी जज की पोस्ट के लिए। आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताओ। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।